रेडी इस्टार्ड किसी भी नई सरकार के लिए सुधारों का काम कुछ आसान होता है क्योंकि चुनाव के तुरंट बाद राजनीतिक चोखिम कम होने से उसके पास साहसिक फैसले लेने की गुझाईस होती है मोदी सरकार ने कई अहम सुधार किये हैं लेकिन वे अभी भी संक्रमण काल में हैं जैसे वस्टू एवं सेवाकर यानी जी एस्टी जिसमें समय के साथ काफी संसोधन किये गए हैं लेकिन अभी भी पेट्रोलियम उत्पादों को इसके दायरे में लाना और दरों के मोर्चे पर भी कुछ काम किया जाना सेस है इसी तरह दीवालिया सनहिता भी एक अहम सुधार है लेकिन इसमें भी अभी तक वित्य छेत्र को सामिल नहीं किया गया है अभी भी भूमी सुधारों और सरम सुधारों को मुर्ट रूप दिया जाना बाकी है चुकि इनमें राज सरकारें भी अहम अंसभागी हैं तो नई किन्र सरकार को चाहिए होगा की वह इस कयावद यद में पुरसाहक की भूमिका निभाए कुल मिलाकर नई सरकार के लिए यह आवस्यक होगा की वह नई सुधारों को लागू करने के साथ पहले किये जा चुकें सुधारों की निरंतरता को कायम रखे देश की आबादी का एक बड़ा हिस्सा अभी भी खेती से जुड़ा हुआ है और किसानों की खराब हालत भी किसी से चिपी नहीं रही इसलिए सरकार को क्रिसी और किसानों की भलाई के लिए भी अविलंब कदम उठाने होंगे क्रिसी छेत्र लंबे समय से सुधारों की बाट जो रहा है इसकी काया पलट देश की एक बड़ी आबादी का जीवन बेहतर बनाने में सच्छम है इसके लिए सरकार नीजी छेत्र को क्रिसी के साथ जोडे चुकि काफी मात्रा में खाद्यान उत्पाद बाजार तक पहुचने से पहले ही खराब हो जाते हैं इसलिए यह संभव बनाया जाए की खाद्यान प्रसंस्करण का दाइरा बढ़ा कर उसमें उनका इस्तेमाल किया जाए केंडर सरकार राजियों के साथ मिलकर क्रिसी सुधारों को अमली जामा पहनाए उत्पादक्ता बढ़ाने के लिए भी सभी अस्तरों पर प्रयास किये जाने चाहिए वैसे तो भारत और चीन के पास क्रिसी योग्य भूमी बराबर है फिर भी चीन का उत्पादन भारत से दोगुना अधिक है ऐसे में अगर उत्पादन बढ़ता है तो उत्ध्योगों के लिए भी अतिरिक जमीन आसानी से उपलब्द हो सकेगी इससे खाद्य सुरच्छा सुनिश्चित होने के साथ ही अर्थ वेवस्था की रफ्तार भी वड़ेगी रोजगार भी नई सरकार के लिए निश्चित रूप से एक चुनावती होगी रोजगार के मोर्चे पर फिलहाल उतनी अच्छी तस्वीर नहीं दिखती ऐसे में नई सरकार को तातकालिक और दिर्ग कालिक दोनों तरह के उपाए आजमाने होंगे तरकालिक उपायों में मन रेगा जैसी योजनाएं अहम होंगी तो दिर्गा औधी योजनाओं के लिए कौसल विकास को बढ़ावा देना आवस्यक होगा इसके लिए बी निर्माड में कपड़ा वाहन चमड़ा और सेवा में स्वास्थ्य सिच्छा और परयतन जैसे सरम आधारित उद्योगों पर ध्यान केंद्रित करना होगा इस हकीकत से भी इंकार नहीं किया जा सकता की बदलते वक्त के साथ आटोमेशन को अपनाया जा रहा है इससे परंपरागत नोकरिया खत्रे में पढ़ेंगी लेकिन इससे नई तकनी की नोकरिया की राह भी खुलेंगी नोकरियों की राह भी जोड़ागत नोकरियों की राह भी खुलेंगी